दोस्तो आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे अगर आप अपने फोन में गूगल पे एकाउंट डिलीट करना चाहते हैं हमेशा के लिए तो कैसे आप डिलीट कर सकते हैं वही आपके साथ सेयर करेंगे कि अकिरकार गूगल पे एकाउंट पर्मानेंट के लिए ड डिलीट कैसे कर सकते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना होगा कैसे करना होगा कैसे आपका डिलीट होगा तो बस वीडियो को आप ध्यान से देखते रहें हम आपको कुछ ऐसे तरीके बताएंगे जिनने आपको फालो करना होगा और आपका गूगल पे एकाउंट हमेशा क को open करिए हम यहां पर आपको समझाने वाले हैं पहला तरीका वो सबसे ज़्यादा आसान है अगर आपने Google Pay को चलाना नहीं चाहते हैं आप इसे बंद करना चाहते हैं तो आप यहां पर दो काम कर लिजे पहला काम यह करिए कि आप अपना सबसे पहले यहां से अपने bank account को हट आप यहां से अपने bank account को हटा देंगे हटाने के बाद क्या होगा कि आपका कोई भी पैसा का लेंदेन नहीं हो पाएगा ना आप पैसा ले पाएंगे और ना ही आपके bank से कोई भी पैसा transfer कर पाएगा तो आप पहला काम यह करिए और यहीं पर आपको अपना mobile number भी change कर देन है जब आपना mobile number change कर देंगे तो आप समझ सकते हैं कि आपके जो bank में mobile number लगा है वो आपका change हो जाएगा यहां पर कोई ऐसा mobile number लगा दीजिए जो आपके किसी भी bank account में ना लगा हो किसी भी bank से ना जुड़ा हो तो आपका यहां पर कभी भी bank add नहीं होगा तो आप समझ सक लिए तो आपको जाना होगा profile पर profile पर जाने के बाद bank account पर और यहां पर आपको मिलेगा आपका bank आप इस पर क्लिक करिए यहां पर मिलेगा three dot आप इस पर क्लिक करिए यहां पर मिलेगा remove account आप इस पर क्लिक कर दीजिए और यहां पर continue तो आप यहां पर आपका bank account हट चु तो फिर से आपके bank को कोई भी add कर सकता है अगर आप अपना mobile number चेंज नहीं करेंगे add पर click करके फिर से आपकी bank को add कर लेगा कोई भी तो अब यहाँ पर आपको दूसरा काम करना है कि अपना mobile number आपको change करना है mobile number change करने के लिए यहाँ पर मिलेगा setting आप इस पर click करिए personal info आप इस पर click करिए यहाँ पर आपको मिलेगा edit mobile number आप इस पर click करिए इस पर click करने के बाद यहाँ पर आपको अपना वो mobile number डाल देना है जो mobile number आपके bank में किसी भी bank में register ना हो आपके किसी भी बैंक से जुड़ा ना हो और उसके बाद नेस्ट कर दिजिए तो आपका मुवाइल नंबर चेंज हो जाएगा और आपका बैंक हट जाएगा तो आप बेफिकर हो जाएगे और आपका गूगल पे पूरी तरीके से बंद हो चुका है और फिर आप अपने गू और हमist а के लिए डिली हो जाता है इसु dato यहाँ से भाच आने के बाद आपको इस पेज पर आजाना है यहाँपर आपको एक पेज दिखाई देगा यह व्ला तो आपको इस पेज पर आना होगा यहाँपर मिलेगा मैनेज गूगल एकांट आप इस वाले अप्सन पर visit क्रि और मिलेगा एक security और एक मिलेगा data and privacy आपको data and privacy पर क्लिक करना है यसे आप इस पर क्लिक करेंगे अब आपको सबसे नीचाना होगा नीचाने के बाद यहाँ पर आपको एक option मिलेगा अभी आपको दिखाते हैं delete a google service जैसा कि आप देख रहे होंगे अब आपको delete a google service पर क्लिक क करेंगे तो यहाँ पर आपको google की सारी की सारी service दिखाई देंगी जो आप google की service आप use करते हैं तो यहाँ पर आपको अपना password डालना होगा आप अपने email id का यहाँ पर आप पासवार्ट डाल देंगे तो चलो हम यहाँ पर अपने email id का password फिल अप करते हैं मैंने यहाँ पर दाल दिया है अपने email ID का आप यहां पर आपके समने आज चुका है delete a Google service और यहां पर आपको एक service दिखाई देगा एक मिले का Gmail एक मिले का YouTube अगर आपका YouTube चैनल है तो आप वो भी आप यहां से delete कर सकते हैं यहां पर मिल जाएगा गूगल पे delete your information for Google पे तो यहां पर आपको delete का icon मिलेगा आप इस पर click कर देंगे जैसे आप इस पर click करेंगे आपके समने term and condition आजएगा और यहां पर आपको बताया जाएगा अगर आप Google पे delete कर देते हैं तो आपका सारा कुछ delete हो जाएगा जैसे आपका transaction history और आपका bank अगर add होगा तो वो भी आपका delete हो जाएगा तो यहां पर बताया जाएगा the following will be permanently deleted और इसे आप इस तरीके से tick करेंगे उसके बाद इसकी सारी की सारी ये steps को आपको पढ़ लेना है अगर आप पढ़ना चाहते हैं उसके बाद इसे आप tick करेंगे और यहां पर मिल जाएगा delete google pay और इस पर आप click कर देंगे तो यहां से आपका google pay हमेशा के लिए delete हो जाएगा तो हम यहां पर इसे delete करने वाले नहीं हैं मैंने आपको पूरा तरीका बता दिया है तो बस आप यह दो तरीके आप फालो कर लिजिए अपने phone के google pay के अंदर और आपने google pay को हमेशा के लिए delete कर सकते हैं जो मैंने आपको बहुत ही आसानी से बताया हुए है और आपको समझ में भी आ गए होंगे और अगर आपको अब भी कोई यहां पर problem है या कुछ समझ में नहीं आया है तो आप हमें comment करके पूछ सकते हैं और हम आपको पूरा का पूरा कोशिस करेंगे reply देने के लिए तो मिलते हैं next video में इस video के लिए इतना ही